जिस इंसान ने आज तक कोई भी गलती नहीं की है, उस इंसान ने आज तक कुछ भी नया करने का ट्राई ही नहीं किया है। ऐसा ही कुछ मानते थे दुनिया के सबसे महान साइंटिस्ट अलबर्ट आइंस्टेन। 14 मार्च 1889 जर्मनी के उल्म शहर में एक यहुदी परिवार में पैदा हुए थे सर अलबर्ट आइंस्टेन। उनके पैदा होने के बाद डॉक्टर्स ने नोटिस किया कि उनका सर नॉर्मल बच्चों के मुकाबले काफी बड़ा था और वो एक एबनॉर्मल बच्चे के रूप में जन में थे। इसके बावजुद भी उनका दिमाग इतना तेज था कि आज तक कोई भी उनका मुकाबला नहीं कर पाया आज 60 साल हो गए आइंस्टन हमें छोड़के चले गए हैं लेकिन आज भी साइंस उनकी थीजिस के बिना कमजोर है तो यही वज़ा है कि हर कोई उनके दिमाग के बारे में जानना चाहता है कि आखिन उनके ब्रेन में ऐसा क्या था जो की उन्हें इस मुकाम तक लेकर आया कि आज उन्हें दुनिया भर में Greatest Scientist के नाम से जाना जाता है क्या उनके ब्रेन में कोई सुपरनेचरल पार्ट्स थी तो आज हम इस वीडियो में इसी विशे के उपर चर्चा करेंगे दरसल जब एलबर्ट आइंस्टेन का जन्म हुआ था तब उनका सर किसी भी नॉर्मल बच्चे से ज्यादा बड़ा था नॉर्मली बच्चे एक या दो साल की उम्र में बात करना सीख जाते हैं लेकिन आइंस्टेन चार साल की उम्र तक बिल्कुल भी बात नहीं कर पाते थे मगर एक दिन जब वो अपने माता पिता के साथ रात के खाने पर बैटे थे तो अचानक आइंस्टेन ने कहा सूप बहुती गर्म है अपने बेटे को इस तरह एकदम साब बोलता सुन उनके पैरेंट्स हैरान हो गए और खुश भी हुए लेकिन बाद में जब उनसे पूछा गया कि अब तक तुम क्यों कुछ नहीं बोलते थे तो अइंस्टेन ने अजीब से जवाब दिया कि अब तक तो सब कुछ सही था अइंस्टेन के जीवन से जुड़े अजीबों गरीब किस्से यहीं नहीं रुके बलकि उनके बड़े होने पर भी उनकी कही ऐसी आदत ही थी जिनके बारे में सुनकर हर कोई हैरान रह जाता है जैसे कि अलबर्ट आइंस्टेन को डेट्स और फोन नमबर याद रखने में प्रॉबलम होती थी यहां तक कि उन्हें खुद का टेलिफोन नमबर भी याद नहीं रहता था एक बर उनके एक सहकरमी ने उनसे उनका फोन नमबर मांगा तो आइंस्टेन उनके पास रखे टेलिफोन डिरेक्टरी में अपना नमबर ढूनने लगे यह देखे सहकरमी ने चकीत होके बोला आप अपना खुद का फोन नमबर क्यों याद नहीं रखते तो आइंस्टेन ने उनको कहा कि किसी ऐसी चीज़ को भला क्यों मैं याद रखूं जो मुझे किताबों में ढूनने से मिल जाती है आइंस्टेन कभी भी जूतों के अंदर मोजे नहीं पहनते थे क्योंकि उनकी टांगो की उंगलिया इतनी बड़ी थी कि बचपन में हमेशा टांगो की उंगलियों की वज़े से मोजे में छेद हो जाते थे इसलिए उन्होंने मोजा पहनना ही छोड़ दिया यहां तक कि वो अपने जूतों के फीते भी दूसरों से बंदवाते थे क्योंकि उन्हें जूते के फीते बांदना भी नहीं आता था दोस्तो आइंस्टेन हमेशा कहते थे कि मेरे अंदर कोई खास चीज नहीं है पर मैं तो केवल एक ऐसा इंसान हूँ जिसमें क्यूरियोसिटी कूट-कूट कर भरी हुई है लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि आइंस्टेन हमेशा से इतने बुद्धिमान नहीं थे बलकि वो बचपन में पढ़ाई में बहुत ही कमजोर थे इसलिए बचपन में उनकी गिन्ती बेवकूव बच्चों में की जाती थी उनकी कुछ हरकतों की वज़े से उन्हें कुछ लोगों ने तो शारेरिक रूप से विकलांग कहना भी शुरू कर दिया था खास करके आइंस्टेंड के टीचर भी उन्हें पसंद नहीं करते थे क्योंकि वो सिर्फ साइंस और मैथ के इलावा हर सब्जेक्स में फेल होते थे और बचपन से ही आइंस्टेंड को किताबी ग्यान में कोई रूची नहीं थी हाला कि इसके बावजूद भी उन्होंने दुनिया के सामने साइंस की कई ऐसी थीजिस पेस की जिसके बिना आज भी साइंस कमजोर है और यही वज़ा है कि उनका दिमाग आज भी चर्चा का विशय बना हुआ है 18 अप्रिल 1955 आइंस्टेंड के मृत्यू के बाद पैथलोजिस्ट डॉक्टर थॉमस हारवे ने आइंस्टेंड के परिवार की अनुमती के बिना ही उनके दिमाग को रिसर्च के लिए निकाल लिया था और वो वहाँ से भाग गए इस हरकत के लिए डॉक्टर हारवे को नौ डॉक्टर हारवे ने आइंस्टेंड के दिमाग को एक जार के अंदर बेस्मेंड में कैद रखा बाद में आइंस्टेंड के बेटे हैंस अलबर्ट आइंस्टेंड के अनुमती के बाद डॉक्टर हारवे ने आइंस्टेंड के दिमाग पर रिसर्च करना शुरू किया पहल को दुनिया भर के मश्यूर रिसर्चर्स के पास भेज दिया ताकि वो अच्छे से देख सके कि आखिर आइंस्टेंड के दिमाग में ऐसा क्या था जो बाकी आम इंसानों में नहीं था और उसके बाद डॉक्टर हार्वे ने आइंस्टेंड के ब्रेंड टिशू के हजार माइ दिमाग का एक जरूरी हिस्सा होता है जो सबसे जटिल दिमागी प्रोसेस के लिए में फैक्टर होता है और यही ऐसा हिस्सा होता है जो अजीब और गरीब तरीकों से विकसित होता है और साइंटिस्टों का मानना है कि यही वज़य थी कि उनका दिमाग बहुत ही असाधार ज्यादा बड़ा था साइंटिस्टों का कहना है कि यही वज़ा है कि आइंस्टेंड की mathematical skill और चीजों को imagine करने की power normal brain से ज्यादा थी और उनके दिमाग में neurons की density 17 प्रतिशत ज्यादा थी जिस वज़ा से आइंस्टेंड को ज्यादा brain part मिलती थी साइंटिस्ट के मुताबिक इ 44 टुकडे के रूप में अमेरिका के फिलाडेलफिया शहर के मटर म्यूजर में प्रिजर्व किया गया है दोस्तों आज साइंस ने कितनी तरक्की कर ली है लेकिन इसके बावाजूत आज भी आइंस्टेंड के दिमाग और इंटेलिजेंसी एक पहली बनी हुई है लेकिन सा बारे में आपकी राय हमें कमेंट में जरूर बताएं दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आशा करते हैं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में ऐसे ही किसी मज़दार विशय के साथ अगर आप ऐसे यार वीडियो देखना च शुक्रिया